वंदे Purushottam. वह तो मेरे पास है। स्वर्गीय प्रकाश चंद्र बसु की पत्नी शैलबाला माँ अपने परिवार के साथ देवघर सत्संग आश्रम में रहती थीं। उनका बेटा पलटू कलकत्ता में पढ़ाई लिखाई करता था। एक बार वह छुट्टी में देवघर आने पर बहुत बीमार पड़ गया। डॉक्टर प्यारीदा उनको देखने आए। प्यारीदा जांच वगैरह करके चुपचाप लौट गए। किसी को उस समय तक कुछ समझ नहीं आया क्या हुआ है। शैलबाला माँ को ठीक पता चल गया कि पलटू अब इस दुनिया में नहीं है। शैलबाला माँ बाथरूम में जाकर अंदर से दरवाज़ा बंद कर दी। अचानक सुशीला माँ एवं सरोजनी माँ दौड़े दौड़े आईं। ठाकुर उन लोगों को देखने भेजे हैं, शैल माँ क्या कर रही है। वे दोनों आकर शैल माँ को खोजने लगीं। पता चला शैल बाला माँ बाथरूम में अंदर से बंद हैं। बाथरूम का दरवाज़ा तोड़कर शैल बाला माँ को बाहर निकाला गया। घर में कोई भी नहीं समझ पाए थे कब शैल माँ बाथरूम के अंदर जाकर सलाइन की बोतल तोड़कर उसका चूर्ण बनाकर रखी थी, उसे खाकर वह अपना प्राण त्यागना चाहती थी। स्वयं जिंदा रहते हुए अपने बेटे की मृत्यु का दर्द सहन नहीं कर पाएंगी। जिन लोगों को ठाकुर भेजे थे वे दोनों शैलबाला माँ को ठाकुर के पास ले गईं। ठाकुर शैलबाला माँ को बोले, तुम वैसा क्यों कर रही थी? पलटू आकर मुझे तुम्हारे संबंध में बतला कर गया। शैलबाला माँ को समझ में आया कि उनका लड़का श्री श्री ठाकुर की शरण में ही है। वे ही सभी के रक्षक हैं, वे सर्वज्ञ हैं। उनका बेटा माँ की विपत्ति की बात रक्षाकर्ता को बताकर गया है। उस गंभीर शोक में भी शैलबाला माँ को सांत्वना मिला। समझ में आया, हम लोग सभी उनके पास से ही आते हैं और पुनः उनके शरण में ही लौट जाते हैं। इस घटना के कुछ दिनों के बाद एक रात पलटूदा की बहन शेफालिका घोष सपने में पलटूदा को देखी। पलटूदा एक सुंदर बगीचे में सर को कपड़े से ढक कर बैठे हुए हैं। बगीचे में अच्छे अच्छे फल झूल रहे थे। शेफालिका पलटूदा से फल मांगी। पलटूदा बोले, वह फल नहीं दे सकते हैं क्योंकि यह फल ही हम लोग खा कर रहते हैं। ये कहकर घर के एक निर्दिष्ट जगह को बतलाते हुए बोले, वहाँ पर उन्नीस रुपया रखा हुआ है, वह ठाकुर प्रणामी है, उसे ठाकुर को ही देना। ठीक इसके दूसरे दिन ही पशुपतिदा नामक एक व्यक्ति को उनके घर जाकर पलटूदा की माँ से बोले, ठाकुर मुझे भेजे हैं, पलटू ठाकुर को बोल कर गया है, घर में उन्नीस रुपया रखा हुआ है, वह ठाकुर के लिए रखा है, तब पलटूदा की बहन शेफालिका अपनी माँ से रात के सपने के बारे में बोली। उस निर्दिष्ट जगह में देखा गया उन्नीस रुपया ही वहाँ पर रखा हुआ था। वह रुपया पशुपति दा के माध्यम से ठाकुर के पास भेजा गया। सात्वत कथा से। जय गुरु।